कोरोना जैसी महमारी से लड़ने के लिए कई बड़ी हस्तियों से लेकर आम लोगों तक बड़ा युगदान दे रही हैं वही गॉलफर अरजुन भाटी जोकी मातर 15 साल के हैं अरजुन भाटी ने विश्व जूनियर गॉल्फ चैंपियंशिप खिताब और एक राश्य चैंपियंशिप सहेत अपनी सभी ट्रॉफी बेच कर 4,30,000 रुपे कोरोना से लड़ने के लिए यूगदान में दे दिया ग्रेटर नुटा के गॉलफर अरजुन भाटी ने 2016-2018 में यूएस स्केट्स जूनियर वर्ल्ड चैंपियंशिप और पिछले साल एपसीजी कालवे जूनियर वर्ल्ड चैंपियंशिप जी दी थी अरजुन ने ये रकम जुटाने के बाद इसे पीम केर फंड में कोरोना पिरितों की मदद के लिए जमा करवा दिया मंगलवार को अरजुन ने ट्वीट कर कहा कि जो देश विदेश से जीत कर कमाई हुई 102 ट्रॉफी संकट के समय में ने 102 लोगों को दे दी है उनसे आए हुए 4,30,000 रुपे पीम केर फंड में देश की मदद को दिये कोरोना कमांडूस का हौसला बढ़ाए और उन्हें शुक्रिया कहें अर्जुन ने आगे लिखा कि मेरा युगदान पता चलने पर मेरी दादी पहले रोई और फर कहा कि ये समय असली अर्जुन आप हो मानव जीवन को बचाना महतोपून है भविश में ट्रॉफी जीती जा सकती है अर्जुन के स्ट्वीट पर प्रिधान मंत्री नरेंद्र मूदी ने रीट्वीट करते हुए लिखा कि देशवासियों की यही वो भावना है जो कोरोना महमारी के समय सबसे बड़ा संबल है